स्वाध्याय टीवी डॉक्टर बाबा साहिब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटे नमस्कार, डॉक्टर बाबा साहिब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटी मां आप सवनू हादिक स्वागत छे बित्रो, आत्म कथना आजे अप्ध्यास्क्रम नी आपने एके क्रूतियों जुई रहा छे एमा आजे हुँ वाद करवानी छू बनांचल जयन पाठक लिखित सैशव स्वूती कथा बनांचल नी वाद अपने जाने शू गुजराती साहित्यना गांधी यूग अने अनु गांधी यूग ना संधी काड़े जडकेला जयन्त पाठक समर्त कवीशे जयन्त पाठक वेदना रसना कवीशे, विश्मईना कवीशे, बनांचल ना कवीशे तेमने वलगण चे, प्रीतीनू, प्रकृतीनू, वतननू, मर्मर, आ बधा जे वलगणों चे आपने एने भले वलगण केता होई पने माथीत सर्जन धयु चे अने ये सर्जन ना वरिपाक रुपे, मर्मर, संकेत, विश्माई, सर्गे, अनुनाई, अंतरिक्स, जिवा काव्य संगरो थी गुजनाती काव्य, विश्व सम्रुद्ध धयु जे एमनी पासे आपणने काकासाहेब कालेलकरनी स्मरणी आत्रानी पडखे बैसी सके एवी स्मुरुती कथा वनान चल पण मड़ी छे आव प्रांद चंदकान सेठनी दूडबानी पगली, चंदकान पंडियानी कृती बानो भीखु, जेवी कृतियो साथे पण वनान चल नी सर्खामनी आपने करी शक्क्ये वनान चल नो धुन्दलो आकारतों एमनी कवीता सर्जनना आरमकार्थी जरचातो रहो जे परन्तु, 2967 मा स्मरण कथा वनान चल प्रकासित थया बाद कवी तरीके प्रतिभाने आगवू ध्रूपद सापड़ियो जे अजोता कवी जरेंत पाठकना सर्जन विकास मा बनान चल नुँ स्थान अनोखु अने अनेरु महत्प दर्शावे जन अपने गणी बदी आत्म कथाओ जोई मित्रों ए आत्म कथाओ मा अपने गणी बार जोई उके मानसनी जिन्गी नो गणो काले नी अंदर होई एने वितावेला जे वर्सों छे एमा थी थोड़ाक वर्सों नो इतिहास होई एमा थी थोड़ाक वर्सों नी ये मथामन होई अथवा तो गणो मोटो समय गाडो एनी अंदर तर्शावेलो होई आत्मकथा मां अपनी साथ जे बन्यू छे जे घटनाओ बनी छे आत्मकथा कार साथ एनो उलेक होई छे पड़ आजे आजे आत्मकथा नीव वात करी रही छो थोड़ी आ बथी आत्मकथा होते विस्ष्ट छे कारेंके एनी अंदर वात पोता नीच छे पोता ना अनुभवनीच छे पड़ ए अनुभवनीस साथ प電पना बाल्यकालने सैसे उकाल ने एमने आ लेक होँ जे उलेक करया जये पोता नी वहात आवए पोता न आजु-बाजू ना मानसों नी वहात आवे बधू आवे आत्मकथामा ए आवे ज़, ए अपनी आसपासनी दुनियानू प्रतिने धित्व करे ज़े आत्मकथामा, ए बदुँ आवे, पड़ बनान चल एक एवी विशिष्ट स्पुरुती कथा ज़े, के ए अनुभाव फक्त पोताना पूर्ता अत्वातो, पोतानी आसपासना लोको प पर्म्यान पामेली ए सम्रुती नी, आपने कईये जे नके आत्मकथा ए आत्मानो राग छे, आत्मा माथी जनी छाप पड़ी जे, ए आत्मानो राग आत्मकथामा अपने जोईये जे, तो वनान चे एक सम्रुती कथा, रुपे बनेली आत्मकथा, आपने कई शक्ये, नाव एमनी कवीता ने प्रकृती साथे केवड प्लेटोनिक लव न थी एमना जीवन नो समग्र अनुभाव जाने के सैशव मां स्थित थाए छे अथवा एम कहो के सैशव एमना अनुभावनू काव्यानू भावनू गंगोत्री स्थान छे तमी जो यो नमणाज में तमने वाद करी के वनान चल एमना शैशव नी कथा छे अने घणी वार जैन पाठक नी एक विसेश्टता कईये ने तो वनान चल मा जीए प्रकृती जी आसपास नू वातावरण जी अनुभाव जो ए शैशव ना जी अनुभाव छे ये जे पण कईये आवे छे ने एमनी काविय मापण आवे छे काविय मापण एनू प्रतिबेंब पड़े छे एमने वनान चल जी लखी छे ने एपण एक भले गद्यस्वरूप होईब स्मृती कथानू पड़ पत्यना रंगे रंगा एलू छे आगर जुए तो जैन पाठक विसादना जीना जीना क्रंदनना कवी छे वनान चल स्मृती कथाना सर्जक कवी वतन मां स्मृती आनंद छे घर बांधता व्रुक्षो घास अउतार आदीमतानी एक अनुपूती वर्षो वची वतन मां वतननी विदाई थता थोड़ो वगडानो स्वास सो भरे क्या छे एक वारनुघर प्रवडवय वतन मां नदी वन डुंगरा वच्चे पाछो वडू मारी आसपास जिवा अनेक चांदस अचांदस पारंपरी चोनेक तथा घीत रचनाव मां वनान चलना कवी नी सर्जक मुद्रा उपसी आवे जे जे बद्धू घद्धे रूपय आपणने वनान चलन मां मड़े चे ए बद्धे रूपय अमनी कवीताव मां पण ए अनुभाव ए भाव ए लागणी ए वतन प्रत्यन अभिव्यक्ति आपणने एमां पण मड़े चे थोड़ो वगड़ानो स्वास, आपने ये काविय लाईये, तो थोड़ो वगड़ानो स्वास मारा स्वास मां, गीत मां कवी ए पोताना सर्जक व्यक्तित्वनों पोतेज परीज आपयो जे, बनांचलनी प्रकुती ना सानिध्य सहित, जन्मेला, उचरेला, आ खवी पोतेज जाने के प्रकृती नो एक अंस एक अंग बनी गया होई तेम तमे पोतेज ब्रुक्षवानी जी अनुभूती करे छे तो एक कवीता जोई ये बनांचल नो घणो भागा कवीता मां अपने प्रतिपेंबित थाई छे पहाडोंना हाड मारा पिंड ने नाडी मा नानीरी नदियोंना नीर छाती मा बुल्बुल नो माडों ने आंगडी मा आधिवासीनू तीनू तीर रोम रोम मारा फरके चे घासमा, थोड़ु वगड़ानो स्वास मारा स्वासमा सूरजनो रंग मारा पानड़ा पीए ने, पीए मातीन नी घंद मारा मूड अर्धूते अंग मारू पीडा पतंगी याने अर्धूते तमरान फूल थोडो अंधारे थोडो उजासमा थोडो वगडानो स्वासमारा स्वासमा तमें जुओ आमा जे अनुभूती करे छे के वगडो इमारा स्वासमा छे हूं एने जीबू छू ये अक्कि जे जिववानी प्रक्रिया छे जे अक्कि अनुभूती छे वनांचल मा बोद सारी रिते एक घध्य मा प्रगट करी छे अपने वनांचल नी व्याख्या करवी होए तो कही सक्किक यें के वनांचल एटले गध्य दे हे आउत्रेली कवीता के पची गद्य देहे अउत्रेलू उर्मी काव्य, के पची सैचवनी स्मरण कथा वनांचल थी नगर संस्कुरूती मा आवी ने पश्या चे परन्तु वनांचल नी स्मुलूती एमनी कवितानी मुख्य अ परिहार्य अनभूती बनी रहे चे वन्तो मानबीनू मूल घर तो छेज, एज मानबीनू ए खरू वतन पणचे आदी मानव वन्दमाज वस्तो अतो, कवी घणा दिवस पची सहर मा थी पुताना वतन ज्या सैशव गाले हो छे, त्यां जाय चे एमनू घर अने ए वतन ने खोडे, ए वन ने खोडे प्रकृती ने खोडे पोँच, ताहज संस्कृती ए पेरावेला वागा, आवरणों तरत सरी पड़े जे इस वाभाविक पंचे मानव सब्यता आखारे तो एक अंचडो चेन आदिम वृतियोंने सयमित, नियंतरित करवा, मानव संस्कृती सब्यता नोव विकास थयो संस्कृत सब्य मानवी प्रकृती थी दूर ने दूर थतो गयो संस्कृती सब्यता मानवी ने दंब करता शिक्वे जे बनावटी चेहरा, मोरा, धारण करीने जीवता अशिकवे जे परन्तु प्रकृतीने खोले जता तो मानवीनों असली चेहरोज प्रत्यक्स थाए जे एटलेश दो कवी आदीमतानी अनुभूती मा कहे जे हुँ आदीवासी सो फरू असल वातावरण मा बनांचल स्मृती कथामा कवी जयंत पाठक विसाद अनुभूता वर्णवे छे आजे तोहुं सहरी चो प्रोफेशर चो रस्तामा उपरना ने कॉलेज विस्तार मा उगेला व्रुक्षो जोई ने आजे पहलो वीचार एनी उपर चडवानों आवे छे कोई पन व्रुक्ष जोता मन चडवानी युक्ती सोध्वामा गुथाई जाई छे ने मनो मन चड़ी उत्रू त्यारेज दाड़क वड़े छे हाँ, मनो मनस तो बाकी तो आ सब्य दुनियामा एउक रुत्य थाई के अने सुधर्या पची एकांतना मोका आव्या छे त्या जाड़े चड़ी जवाना प्रयासो कर्यापन छे ने हजी गुलाट नथी भूल्यों एक ख्याल थी संतोस अने आनद अनुभाव्यों छे सैशवना स्मरणोंना चित्रात्मक, काव्यात्मक वर्णानो अने गुजरात ना पूर्व सिमाडाना जानपदी जीवनुनू चित्रांकन आ कला कुरूती नी विस्ष्ट भात आखी ने तैने गुजराती साहित्यमा अनुखु स्थान प्रस्थापित करिया आपे छे कुरूती नी प्रस्थावना रूपे दर्शक जनम भौमने जलान जली लेखमा दर्शावे छे तैन सामान्यस भूती कथा मारा पीता के मारा दादा आम आम भता अमारू कुटुमबाहु अतू एवी उक्तियोती सरू थतू होई पन वनांचल सरू थाए छे पूर्व पंच महाल ना वनांचल ना एक विस्तार थी पस्ती मोटे भाके कोली धाराडा बाराईया आदिवाशी नी प्रदेशनी खाश्यतो गामनी नदीग गामनू वर्णन थान थाना ना अमलदारो आव वर्णन चाले छे पोताना कुटुमनी बाद तो छेक चोविसमा पाने सरू थाए छे पोतानी स्म्रूती मां पोताना समाजनी आवी अभिन्यता बनाई जाई तेवो भाक्यज जुआ मले छे आपने आम कई शक्के के बनांचल स्म्रूती कथा कुल बार प्रक्रणू मां भेंची छे सर्जके 5-7 वर्सना भाडवाई न संस्मरणू मां थी मांडी ने 10-11 वर्सना किसुरा अवस्थानी स्म्रूतियों सुधी आले खाये लाजे वनांचलना बार प्रक्रणू मां सर्जकना सैशवना संस्मरणू अने तेनी साथे सर्जकनू तादात्म्य सुपेरे प्रकट्थे उँछे वनांचल स्म्रूती कथानो उघाड अज अनोखों ने विसिष्ट जे सामन्य रिते आत्म कथा जीवन चरित्र के संस्मरण कथानो आरंब लेखक पोताना कुटुम परिचैती ज करे अथ्वातो स्वजनों आप्त जनों ना परिचैती थाए परंतु अही आस्मुती कथानी सर्वात्तो पूर्व पंच महल जिल्वानना राजगड महलनो गोठ काम एनी निसर्ग लीला अही वस्ति आधिवाशियो निवस्ति एमनी रेणी करनी परंपरा रीत रिवाज तेमना जीवननी वास्तविकता वगेरेनु आलेखन करुछे आ कथामा गुजरातना पूर्व सिमाडाना जानपधी जीवननों चित्रांकन एमने करुछे अहीं आ प्रदेश साथेनों तेमनों अपूर्व अनोखो घरोवों अने तादात में केंदर मां छे अने माता पिता भाई बेनों पडोसियों सिक्षकों बगेरे आ केंदरनी आसपास ना प्रवर्ता स्मुर्ती सम्वेद्यों छे जेंत पाठकना सर्जन मां एमना प्रकृती राग अने अतीत रागनों सातत्य जोहा मड़े छे एमना कवी कर्ममा आसंसकारों ना प्रतिबिंब जिलायेला आपने नोधी सक्या छे सैशवनी रमतों के प्रकृती ना सानीध्यमा गाडेली एक शनों कवीने वारं वार अतीत ना एसंस महरणों मां खेंची जाये छे वनांचलना अग्यारमा प्रकरणमा किसोर जहनत कालोलनी अंग्रेजी साडामा तने जवान उथाए छे त्यारे वनांचल थी विखूटा पडवानी व्यथा जे हैं इड निरूपे छे ए जुई ये तो इस अर्जक प्रत्यक्ष कर छे तेम रेतिनू एक एक धारू रुदन समयनों रत मारा बुदकाडने कचरतो आगडने आगडवदी रहो छे बड़दना पगती पाणी मा थोड़ो खल बड़ा थाए छे ने गड़ू नदी पार करी जाए छे अने एक पची एक व्रुक्ष बहरुओनी विदाई लेता बचू भाईनों करुण रस्ती भरपूर चित्र एही खड़ू थाए छे स्वजन समी अनूरी काचलो ने खाखरो सत्रू हर्णी मातानू धानक द्रुसको कोतर मोरड़ी ओ डुंगर वगेरे एक पची एक दूर दूर थता गया बचू भाईनों सरीर गाडा मां चे अने भविश्य तरफ गती करी रहू दोड़े चे पड़ रदई एतो अतीतने पकड़वा पाचू दोड़े चे गाडानी पाचड बांदेला ढोरनी जेम कसडा तू ना छुटके आगडवदी रहू चे लेखक लखे चे हूँ वनांचल छोड़ी ने वस्ती मां जई रहू चो जंगल डूंगरा ने नदी मने पाचड खेंची रहा चे अधरती साथे मारे एटलो गाड संबन छे ते आजे विखूटा पड़ती वखते जानवा मड़े अने व्यथीत बचू भाईनू रदै तो एवू इच तू हतों के बस गाडू चालाज करे चालाज करे ने कलोल कदी आवे जनी तो के उसारू परन्तु मन्नू धारेलू क्य थाई छे बचू भाई सेर मा आवे चेन गणू बदो भणी ने बचू भाई माथी कवी प्रोफेसर जयन पाठक बने चे पड़ा अतीतना आसंभार ना क्यारेक तेमने एवा वेदना ग्रस्त करी मुके चे के तेव सेहर मा रहीने थोड़ो वगडानो स्वास ले पोतानी ज व्यगरता विसाद अने अमनी पासे वतन प्रेम प्रकृती राग अतीत रागनो साहित्य सर्जन करावे चे गर्बने छोडता बालकने जे वेदना थाई एवी वेदना वनांचलने छोडता कवीरदैने थाई चे इस वाभाविक तो इस सजीवारो पन उपमा अलंकारो थी भावकना चित्रपट पर चित्रपट नी जेम पसाहर थतू एवु जीवन तालेखन बन्यों छे आत्मकथानू अन्तीम बार्मू प्रकृरण तो लेखकना कवित्वनो उत्तम परिचायापतू सिरो मोर प्रकृरण छे बालपन विती गयो छे वतन साथेनो तन नितेवु जडाय गयो छे जिंदगीना साड़ा त्रोन दाइका वटावीने लेखक सैशवमा मानेला बतनना सोंधर यने जोवा अने मानवा बतन पाछा फरे छे अने त्याद तो तेमने काईक जुदो जनू बहु धाय छे एक वार अहीं आग गाडीनी वात पण कोई तु त्या तो दम धोकार एस्टीनी बसो दोडे छे एकवार नू घीच जंगल भाग अने वरूती भरेल गाडा मा बैसी ए बैसीने के चालता हो ये त्यारे तो विस्तार मा प्रवेस्ताज बात एकदम धीमी थाई जाए एवु आ जंगल आजे तो आचु ने ओचु थे ग बिन्न थाई गयो छे जा केडियो हती त्या रस्तो थाई गयो छे केडियो तो विचारी बगडामा संताती संकोचाती फरे छे रखेने घास के छोड़ धसी आवे रंजाडे एवो एने भाई पणा रस्ता एमनी तो जाने साही सवारी संकोच तो एसी ख्याज नथी संकोच जावानू ते तो वगड़ाने जाड़ पाणने बिचारा आघा खसी ने जगा करिये आपे, आड़ा थाई, तो एमनु जावी बने जान थी जाई, ना वगड़ो, मानस ने आस्रे आपतो पिलव वनान चलने, क्या आ मानस ने आस्रे एनी दया उपर जीवता जाड़ाँ, हव आरणी अक नोज फकरो जाने के कवीर दयोनी अनुभूती सर्खी होई त्या वाणी मा पन साम्यता तो आबेज उजड थाई गयेला वतनना गाम मा हवे तो बंधने कारणे करड पन पातडी सेर जेवी बने गई छे काड़ा खड़को हाडपिंजर समा पड़े आचे भई प्रेर्था जरकना छी कोटा फालूडीनु रुदन साहूडीना पीछा के भागना पगला कसूज व्रुक्षोनी आडास साथे भईनो गुडतानो रोमांच पन नश्टतायो चे अने आ बदू कवीना रदैने हल्बलावी मुके छे उप्योगीताना आदर्मान थता सोंदर्यनी जी एवगणना थाई छे ते कवीने अकड़ावी मुके छे मन मुझाई छे उदास थाई गयू छे कोई अजानिया मुलक मां आवी पड़यो होई एवु लागे छे गोठ तू नती मारो माटीनू खोडू मारी सलेल सबर नदी मारो वगडो ये बदू गयू हाँ हजी डुंगरा एवाने एवा उभाजे ए मोरडियो ए कानपूर्यो ए एक काईक सचवायो छे आडुंगरा ओनी ब्रज मुठी मा तेथी काईक मारा मन मानी व्यगरता छूटवा हूं सांजे घहरती निकडू छों कोतर उपर थाई अने गोठ गाम मा प्रवेसू छों एक कोतरों जिहां थी रानी बिलाडानी औने भूत नी बिक्ती धपकारा चे हजी पेला ताडकेश्वर मा आदेव बैठा छे तपे छे सहार ना स्वामी सहार लीला ने निश्चल ताथी निर्मंक्षेत्रे निहाडी रहा छे चोतरों दिवसे दिवसे नानो ततो जाई छे लोकक्षाई क्रुत काड़ने रोकनार एही कोई न थी आम बल्यों ने ल जाने ओ घणी ने भषे रया सया जाडवाने पूछू चू मने उडखो छो जवाब मा जाने माथू दुणावी ना ना आ भूमी पूर्तू जाने के हूँछी उतो जनती मान भी जनती प्रेत छू वासना देहे विचरू चू आ सीडी डूप मा पड़ेली मारी हजारों बले घध्य देहे आव्या होई पड़ेनू अंतर पोत्तो पद्य नूज छे उर्मी नूज छे पिताना अउसान पछी ए वतनने भारे रदये छोडबू पड़े उचे अपने मना जोयू के जे वतनने भारे रदये छोड़े उचे माज आगड ते वतन साड़ा त्रोण दाईका बाद फरी वतननी मुला कात लेता वतननू ए घाम खोवाई गयू छे संत्कृतीना आक्रमन थी पासेनू घोगंबा गाम हवे सहर बनवा मांड़ू छे ने गोठ जाने एमा भड़ी नती मन मुझाई छे उदास थाई जाई छे जाणे पोते कोई अजाणया मुलक मां आवी चड़्यानों अनुभव थाई छे पिली सलील सभर नदी वगडो बद्दू खलास थाई कहुचे देखातू नती क्या है पड़ियामा आबल्यो ने लिम्डो ए उभाचे अमनाचा अपने वाद करीने के ए अंदर लखे छे वनांचल मां के ए उभाचे एना उपर चड़ी ने रमनार कोई नती लेखक ने जोनार ओडखनार हवे कोई नती साव अपरीचित वस्ती मां आवी पड़्या होई वो भाव लेखक अनुभवे छे वतन पन जाने मोव फाड़ी ने अम टाकतू होई युवेमने लागे छे एक शाण जे उन्डा विसाद नी अनुभूती थाई छे एमाथी जयंत पाठक नी कवी ताओ सर जाई छे एमाथी जवनांचल ना प्रक्रणू कवी ना सीसूरदै ना वतन ना स्मृती चित्रों ने प्रतिबिम्बित करता जाई छे अने वनांचल नो सर्जन पन थाई छे मोटे भागे आत्मक अथाकार नी रचनाना केंद्रमा सर्जक पोते होई पना ही तो सर्वात थाई छे पन्च महालना वनांचल ना प्रणन थी केंद्रमा छे गोठ गाम अपची कुटुम्जन उल्लेक तो 24 मा प्रक्रण थी थाई छे पन आपन अमनाज वात करी हवे आपने वनांचल ना आप बार प्रक्रणों नी विगतो जोई सो क्या आपने वात्तो करी के वनांचल नी वात छे पन्च महालना गोठ गाम नी वदी वात छे पन्च महालना वनांचल थी करे छे पन्च महालना आप पूर्व विस्तारना जंगलों मा वस्ता आदिवास योनी विविद कोमों नो परीचय आपी लेखक पोताना वतनना गाम गोठ एनी पासे थी बहती करड नदी मोरडियो अने कानपूर्या डुंगर नी बात करे छे गाम मा पैस्ताज देखा ता बे नाडियरी न मकानों के जह मा एकज कुटूम ना मानसो वसे छे एक घर मा माता पिता अने धावना बाड़को अने बीजा मा दादा अने वात्रस्या बाड़को वसे छे एनो उलेख करे छे दादाजी नी बातो रामायन महभारत ना कथा प्रजंगो क्रिश्ण ना अदबुद बाड़ चरित्रो नी कथाओ हवामा गूंजती लागे छे ए पछी लेखक गोठ गामनों परिचय करावे छे गोठ गाममा आठ प्रह्मनना गर एक बावि न्वगर अने चोसाथ कोडी ना गर कोडीयो ब्रह्मनों न घरोमा चान वासीदा करें पाणी भरे ब्राम्मणुना घरमा गीर्जातंकर पंडियानू घर, अंधार्या कैत खाना जिवा ओडामा रंचोर जीनू बंदीर, अने राज्य तरफ थी, वर्चासन मले एमा पैस्ताज माथे चामाचीडिया भटकाई, आगड चालता नदी अने तेनो हाथी यो धरो, जुए छे, बाजुनी जाड नी दाड़ी पर थी, नदी मा भुसका मारवानी, मजा मानवानी, अहीं ज डुबवा थी, घटनाओनू स्मरण पण, आवी जाए, डुबता जैन्त पाठकने, बेन चोटली पकडी बचावीले, चोटली राखवानो आ जीवन लाब, आ जीवन तन्तू, जारे सिकंदर नो पाठ भजवा, काडी नाखवी पड़े चे, त्यारे एद दूख जे लेखक ने थाए चे, एनो पड़ वर्णन करे चे, अहीं कृतग्नता पुर्वक नी सुरूतियों प्रगट करे चे, बीजा प्रकरण मा लेखक केटलाक व्यक्ती चित्रों पोताना मित्रों, पोताने नवे आउतारे लावनार दाक्तर, भवानी संकर नो परिचया पे चे, एक वार भवानी संकर जे डॉक्टर चे, डादा ने अफिन खावानों सोख तो, ए बहुदू अफिन जे चे, ए लेखक खाई जाए चे, अने एनाली दे एमनो जीव जो खम आवी जाए चे, त्यारे आभवानी संकर डॉक्टर चे, तेमने बचा आवे चे, पहला महायुदु मा सेवा अफ्वा जव न पड़े, ते थी आभवानी संकर डॉक्टर चे, ए गोठ गाम मा बसी गयेला, दाक्तर पासे सरुमा अत्मा आदिवास्यों बो उच्छा आवे, करेंके डाक्तर नी दवा करता भूवो, अने दोरा धागा मा एमने विश्वास वधारे, पन धीरे धी जए एमनी संक्या वधवा माडी, बवानी संकर मानस अने डॉर बन्ने दवा करे, क्रोधे भरा एत्यारे कोई नाज नही, छता अंतरसी दयाडू स्वभावना डाक्तर अफीन खाई जता बेभान थाई गयेला लेखक ने त्रोण दिवसनी सतत सारवार पछी नव जीवन बक्षे छे, तैनू संस्मरण अहीं अले खाये उछे, त्यार बाद लेखक साडा जीवनना संस्मरणों याद करे छे, गोठ गाम मा चोकरा भणमा आवे, गरीब चोकरा ताड मा पसायत मा उगेला कुवाडियन तापणों करे, मास्तर वो पन तापणे आवे, अने आटक लखवानों यक्स चाले, दमला मास्तर तो भणावे, ये करता सिक्षा एज सिक्षन, येमनों मंत्र, मोटे भागे ते घैर ज रहे, पतनी साथे लडता रहे, साडा मा आव लोगों ये हाफ्तो परेटले दमला मास्तर तरीके उडखाई, मार खावामा एकका एवा सौम लादर जीनों उल्लेक, पन अहीं खुबत सरस्रिते नोन पात्र रिते थोचे, काम करवामा होस्यार ते थी मास्तर नी वहुनों प्रिती पात्र बन्यों, एटले सिक्षान, सिक सस्ती गवाई, देव घड बार्या थी, सिगराम मा बैसी ने जे डिपोटी साहे बावे, ए बे दिवस परिक्चाले मिश्टान जापते औने बीजागा में उपडी जाए, निसाडली रजाओ पूरी थता, नवी चोपडियों, पान सुखवा औने सुखाडवानी खुब मजा आवे, ने जुदी ज कैंक मजा होई, तारांकीत कागडवाडी पैन थी, लीटा करवानी पन मजा पड़े, ने जो खडीना टुकडा थी पाटिया उपर साहे बे लखवानू कलम मा थी, तो एमनी कलम मा थी अमनी तरतू जाए, ए चोपडियों मा थी, कल्तना नी को उपर, आजे पन डाहापन नी दुनिया नो जे बोज लाधवामा आवे छे, तेना थी मुक्त रहवानू पन ए सिक्षण आपे, आजे तो आपने इजनेरो डाक्टरो प्रधानों ने नेताओने पैदा करवाना छे ने, केडवाएला रदैना कल्तना सील मानसो क्या पैद विक्ता छे, एना आघणनू प्रक्रण जोईये, तो त्रीजा प्रक्रण मां मुख्य वर्ण विशय, पंच महालना बनांचल मां रहता आदिवाश्यो ना सोशन, अने एमना पर गुजाराता जुलमना वर्ण नो छे, बै त्रोन प्रसंगो द्भारा लेखा के एते उपसा एक अधिकारीने तुक्को सुजियो, के नदी सुधीना रस्ता उपर बनने बाजु, जाड उगाडिये, जाड रोपाया, थाने आउता आदिवाश्यो ने, उगाडे पगे ताप मां मोटा मोटा वासनो भरीने जाड ने पाणी पावा जवानू, आकाम आदिवाश्यो ने जवाब आपे एतो खरहाणी नी जात, एमने नाद जाई, लेखक कटाक्स करे छे के अमलदार साही ना ताप आगड आ लोकोने सुरजनो ताप कोणो लागतो हसे, तो कोई अमलदार वडी हाडा कोडी नी दोडी पिलिये जपाद रा, ना सूत्रमा मानता होई, डंडानो न नियाएज अही साचो नियाए, वाग वर्वोनो एकले हाते सामनो करता लडायक बादूर लोको, खाकी डगला थी डरता, एमने मन थानू एटले यम सदन, अने सरकारी अमलदार एटले जमडा, बड़े कही अने यम, जमडा, आ अमलदारों आदिवासी स्त्रियों नी विभ चोरी ना गुना माटे संका उपर पकड़ाएला नानियान नि रामलाने दोर मार मारवा मा ओतो, घर रोटला खावाना ने थाणा मामार खावाना पन मारथी बचवा, खोटु बोली, चोरी कबूल करवा मा, पाप समजता आम मानसो, मार खाईने मरी जवानों पसंद करता, रामलो मरी जाये छे, पर नान्यों पन लीदू ना होई तो च्यम माथे ओड़ी लेवाई, आप रूजाई ने जुठ्टु बोली ने भगवान ना गुनेगर थोड़ा कई बने, नी मान्यता साथे आलोकोमार सहेज जाई, ए नाना भाई आजे मौंगवारी माटे लड़ाई ने कारण भूद कने चे, त्यारे लेखक सवराज, एलके सवराज आवी गयानी वाद करे चे, त्या आपन नान्यों कहे चे, गादी महात्माना राजमा तो कहे चे, कि बदाने रोटलान लुगडा भर पेट मढवाना हता, पड़ गादी राज, एटले कि आपनने आजादी मड़ी गई, त्यार पछी पड़ेमनी परिस्थितीमा बोजाजो फेर नथी पड़ेव, एई अमलदार साही नो जुलामने आवी पड़ेल परिस्थितीने स्पिकारी, जीवी जवानी भावना बन्नेना दर्शन थाए चे, साचना सहीदोनी अमित छाप, लेखकना रदैमा स्थपाई गई छे, एज रिते चोथा प्रकरणमा गोठ गामनी जंगलमा आवेला वैजनात महादेवनों परिचेई थाए, सरू जे जंगल छे, एनु वर्णन एकदम सरुवातनू काव्यात मक छे, पछी वैजनातनू विशाड गुमबट अनेना उच्चा सुखरवाडा नाक से, एनी चिन्ता टोकाई छे, वैजनात मंदीरना भई प्रेरक शिवलिंग नो उल्लेक त्री नेत्र मूछवडा कोई राजपुती योधाना जे उस्सीव मस्तक आकरशक छता मनने भैती भरीदे तेवुभतू, मंदीरनी धर्मशाडानी हिंदी मिश्रित गुजराती बोलता नारणगर बावाने एना करतुतोनी वात पण वणीला छे, आ मंदीरनी आसपासना विस्तारमा भराता गोकड आठम अने सिवरात्रीना मेडानी वात पण करे छे आसपासना गांबो माती हजारोनी संख्यामा उप्टी पड़ता लोको, आनंद, उत्सा अने मस्तीना मेडाने मोज मानता होई छे, पावाना ताले नाचता गाता होई छे त्यारे ख्याल पढ़ना आवे के आज स्त्री पुरुसो गईकाले मजूरी करता हासे, के ताडथी बचवा राक्थी डबूराईने सूता हासे आवती काले पाच्छा एज जीवन मां जोत्राई जसे, अहीं जीवनना मांदला उत्साहने बदले, पड़े पड़े जीवन मरणना जंग मां जुकी रहेला जजुमी रहेला, लोकोंनो स्वाभाविक उल्लास देखाड़े होचे आवा मेडा जुवानी स्मृती जीवननो मधूर संभार नो छे एमनी गीप के नुर्त्यने कोई सरकारी आचार यने उत्तेजनानी जरूर होती नथी ए जरीते एमना खुल ए उल्लास नेलको मानता होई छे प्रकरण पांच मां दादा जोईता राम पाठक ना व्यक्ती चित्र अने एमनी यजमान व्रुत्ती अने साथे साथे त्याना लग्ननो मरण प्रसंग ना रीती रिवाजो अने तनी पाछाड नो कारूनिय प्रगट कर जे दादा जोईता राम नू साहसिक अने हिम्मत बाज व्यक्तित्व बराबर वश्युचे तीखा स्वभावने कारणे कुटुम्ब मां बोल चाल थता पतनी जीवकुर्बा साथे वतन छोडी कोठ नी बाजूना पल गाम मां वस्या ने आप बड़े ज यजमान वृत्ति पड़ मेडवी कोठ मां बा हमना साथे आवी ने रहा आसपास ना गामों मां गोर तरीके सारी प्रतिष्ठा जामी हती यजमानों दादाने फाड़ियू उतारी पगे लागे वर अने कन्या बेवपक्स तरफ थी सारी एवी दक्षिना पण मलती लगनानी जेम उत्तरक्रियाना प्रसंगोना रमूज मिश्रित कारोणियाना प्रसंगो पण अहीं आपनान चलमा नोंधाया छे जेमा कुम्भार नों साताथ वर्स नों छोकरो बापनू सरावा बैसे चे पर रिवाज मूचप पोतरी गोर ने आपनी ना पाड़े चे कारण सु तो कारण एनी पास पहरवा काई छेज नहीं जिन्गी मा पहली वकत पोतरी मड़ी चे पहरवा माटे इटले समझावा छता पण ए मानतो न थी पोतरी आपा माटे एकाडवा माटे तो दोल मारी ने पोतरी खेची लेवा माँ आवे छे त्यारे रडता बाड़क प्रतिये लेखक ने साहन पुती जन्मे छे पण वास्तविकता कठोर छे दया बत्तावा जाई तो पोते भुखे मरे कांनकी गौर मारा जो बधाने जारी तो दया बतावे तो ये पोते भुखे मर्वानी स्थिती आवी जाई ने तो आ परिस्थिती आ कारूनियन वर्णन अने रसा थे रमुज ए पणा वर्णा चलमा अपनने जुआ अमड़े छे प्रकरण 6 मा लेखाके स्वराज प्राप्ती पछी जेना भर्डामा थी समाज छुट्यो न थी ए ब्रह्मन सुधरत्वना भेदनू आलेखन कर्यों छे सुधरोंने अड़ाय ज नहीं एमनी साथे तो रमाई से नू प्रामण तत्वना आभड छेटिया ख्यालो लोग जीवन थी अडगा अने अगनान राख्यानो लेखाकने रंज थाए छे प्रकरणना उत्तरादमा लेखाके बीतेला बचपणनी रमतोंनो लेख कर्यों छे एमनी प्रीय रमत एड़े दुकान दुकाननी वड़ीलो जयंत वेपारी थसे एवी आगाही पन करता एक वैपारी तो बन्या, एम जुआ जईए तो लेखक वैपारी तो बन्या, पन सब दना, गर नी बाहर नी रमतों मा मुख्य, इद गिली दंडा, भमर्डा, गेडी दडा लखोटा नी हती, और लखोटा नो होई तो कचका थी चला विले, ठिसा मा खकरता लखोटा, कंजूस नी कोथडी ना सिखाओ करता पण वधू आनंद लेखक ने आपता, बीजी प्रिय रमत, ते जाड़ पर चड़वानी, आखो बपोर तो आमली ना जाड़ पर जर्यवान, नदी ना पट मा, ददुगडा नी सोटियों मा थी, कांसका ने दाता बनावी राक्सस थवानी, ल मज़ा आती, देडकाने पत्रा मारी कुदा वानी, के वसाद मा कान उघाडबन करीने ये संगीत सांबढ़वानी, जे अनेरी मज़ा आती, ए याद करता, हवे तो निसा सोनाकता कहे छे, ते हीनो दिवसा गता अपने अमना छो प्रक्रण नी बाद करी, हवे कूल बार प्रक्रणों छे, तो साथ मा प्रक्रण मा बनान चल मा सूल लेखायलू छे, जोई है, तो मित्रो दादानी खेती, अने विविद पाक नी बाद थाई छे दादाना खेतर तरीके ओड़काता खेतर मा दादा चारों लेवाज जाई, त्यारे त्रोणे भाईबेनों साथे जाई खेतर मा बाजरी, मक फड़ी, तुवेर, मग, मठनू वावेतर कर्यू होई, मक फड़ीनी लीली सुवास तो आजे पण, जहाने लेखक ना मनमत ताजी जे दादानी साथे थता बाड़को, पोताने गमता काम मा जोड़ाईने आनंद मानता, घरनी पाचर नो वाड़ो पन खूब मोटो, जामफड, दाडमडी, बोडी, जिवा रसाड व्रुक्सोना मधूर मीटा फड़ोनो, स्वादे मा अकबंधर होचे दूदी वालोड ना माडवा अने बाजूना जंगल मा पाकेला अनूरा तोडवा जवानी, अने खावानी खूब मजाले खकने आउती पाण की एकुवे सेडी ना कोलू चालता होई, त्यारे दादा साथे रस्पीवा जवानू मडे, गरम गरम गोड खावानू मडे, उनाडाना दिवसों मा खुल्ले पगे चालता दजाई त्यारे खाकराना पान पगे बांध्या के इवी खाकराना पान थी बनावेली चंपल दादा बनाऊता एक खुबत सीडी, एले इत्तम धंडक आपती, कलतना गरो मित्रो एक खाकराना पान दी चंपल के वी लागती आसे दादा क्यारे सवार नी सीडी धूल मा पडेला बेल जिवा तेतर ना पगलानी ओडख पन आपे कोई हिंसक प्राणी जेतू होई तो सवारे एना पगलानी ओडख पन दादा बताओता घर मा भक्तीनु वातावरन पन खरू दादा ए साड़ा मा जता पहला ज गायत्री मंत्र अने एनी संख्या सिखवाड़ा दादा सवार सांज भागवत मा लीन होई घर मा सांज नियमित प्रातना थती घीनो दिवो बढ़तो रामरक्षा नर्मदास्टक अने बिजास्लोको गवाता अगरासलोको उच्चारवा मा बुलो पन थती त्यारे भक्तिनी साथे रमुजनी लहरी फेलाई जती कायन वाचा मंचेंद्री एवा आपनू मंत्र छे अपन बधा जानिया शी एनी जग्या आये लेखक नी नानी बेन हीरा कायन वाचा मंचिन सोमो बुले त्यारे चालू प्रातनाए मोटे राओ पन हसी परता आठमा प्रक्रण माल जे आधिवासी प्रजा बारेमा स्वेट करीने पेटी उडरती ते वर्स दर्म्यान आउता जुदास्दा तेवारो उजवीने जीवान ने हरसो लास थी फरी पुना चेतन वन्ती बन्ती तेनू निरूपण आहीं छे आप्रक्रण मा देखक आप्रजाना बे मुख्य प्रसंग होडी औने लग्ननी वाद करे छे होडीनो उत्सव आखा गामनो अने रोट्सव गामने जहां पे आवेला वडपासे खूब मोटी होडी प्रक्ता वारती होडी ना दिवसो मा अने होडी पची चार पात दिवस वो डांडी आरमे स्त्रियो स्रुंगारी अने उल्लास ना घीतो गाई दारुना नसा मा उनमत स्त्री पुरुसो होडी मांगे ठेर ठेर रावणा थाई क्यारे आनंदने खातर कोई ने त्या भजन पन बैसाडाई भजनना भाव मा अने संगीतना ताल मा भजनीकोना माथा अने सरीर टोलता होई आकरा जीवन संगर्स बच्चे लोको गाई नाचे जे ने आपने सुधारेला लोको आ जगत मा दुखो औने हतासानी संस्क्रूती अने कटो गटीनो भार माथे लई फरिये जीए अहीं लेखक ए आदिवासी मोटे भागे थोड़ू भणेला अस्तिक्षण मिड़ोडा क्या मोटे भागे अभण इवी प्रजापासेती जीवनना उल्लास नी सीखापे जे लगनमा पना आलोकोनों हुमंग जोवा जेवो होई नायक स्त्रीपुरुसो आखी रात नाचे वर के कन्याने मामो खबो वैसाडीने गुमतो होई बापु आदिवासीोंने गोराओनी रमूजमा सरखामने करे बनने ना घरो अलग-अलग, बनने कूत्रा पाड़े, बनने ना स्त्रीपुरुसो दारू पीए, तमाकू पीए, ने नाचे गोराओ चा पीए, त्यारे आ लोकों आदिवासी लोकों चा पीए, चा एटले चास पीए मेडाना दिवसों मां जोडिया पावा वगाड़ाता ना चाता मेडों महाले, त्यारे लेखकने प्रस्न थाए, क्या लोकों मां आओ आनंद क्या थी आउतो हसे गैर रोटलानो लोट नती, माते साहुकारना दुंगर जिवा देवा चे, पैरवापुरा वस्त्र नती, छता आओ आनंद, सतत्रास, अने वेट भुगवती प्रजाना जीवन नी नाड नो सारो परीचे अहीं थाए चे नवमा प्रक्रण मां लेखक आदिवासी प्रजाहे बेटवो पड़तो भुख मरो वळनावे चे बलो वाता अंतरे लेखके जुदास दा प्रसंगो द्वारा भुखनी कार्मी कहानी रजु करी चे अईना घणा लोकोंने भगवान बुख्याज सुवाडे चे अने बुख्याज उठाडे चे जाड पालो के कंदुमूड खाईने दिवसु पसार करती आ प्रजानी अनाज न होई तो छास्ती पेट परे चे चोकली भंगडी अने गोगंबाना दुडा मासीनु चित्रांकन तो वेदनानो सिरो मोर प्रगट करे चे दिखरी मोटी चे पन पेरवा कपडा नाथी दुडी मासी ए रोटला ने खातर सगा धनी ने घरनी बाहर काड़ी मुख्यो सु करे जारे घरमा जे व्यक्तियों रहे चे एने खावा माटे रोटला ना होई तो एक व्यक्ति ए बोज बराबर चे अने एकले पोताना पती जे कसु कमाता नती अपंग चे ए अपंग पती ने घरनी बाहर काड़ी मुख्यो ने जीव तो ना चाले होई पन वास्तविक्ताने मजबूरीनू सु थाई अपंग पती गेला भाईने मारवाने वाके ठोबरू लईने भीक मांगतोई विचारो फरे चे रोटला ना दुखाले जे पत्नीने आवी निर्मम बनावी चे आवा भूख मरा वच्चे जीवती प्रजा हजी लूट फाट के चोरीना रवाडे चड़ी ना थी एक नौधवाजी भी इबावत छे के आटलू बदो जे दस्तावेजी चित्रान थाई उचा आदिवासी जीवन नू कि किटली बदी हाड मारी संगर्स ओ मुस्केलियों मा थी पन एलको चोरीना रवाडे हज लूट फाट के चोरी मा मानता न थी चोरीना रवाडे चड़्या न थी आ प्रजा मा गुनो करवानी हिम्मत जन थी दरीद्रत आतो जाने कोठे पड़ी गई जे आगलना दस्मा प्रक्रण मा आपने जोईए तो भूत प्रेत नी अंधबान्यताओ भेमो औने अग्णान न नाम नो मंत्र लखिया पे बड़या निकड़या होए तो दवाने बदले मा थे सडकती सगडी निमोमा खासडू लईने बाधा करवा जाई मानस के दोर मांडू पड़े तो दुंग्रा नवरावे हणगा संबंधी जा जज़ा हतनी वातो चाले जड़ी बुट्टिती गमे मां हदरूपी स्त्रिये जले के कदरूपी स्त्रियों मां दाकनत देखाई ताराओना जहाखा प्रकास मां जाड़ पन जड़ ज़ेवा देखाई मानस धीमे धीमे ख्शाण थाए ने एकदम ख्शेण थाए ने मरण पामे तो गलती मूठ नो भोग बनेव चे मानीलेवा मा आवी प्रजा रोग मां योग्य उपाई ना भावे मृत्यूना मुख मां होमाई जाए छे लेखक ना पिताना संधरभ मां बनेल आभा वडगण वडगार्ड ना प्रसंग ने पन लेखक के खुबज आस्चेर भावे इं आलेख्यों जे आगण 11 मां प्रक्रण मां लेखक नो वतन त्याग रजू थाए छे आगण पन आपना जोयू के वनान चलना दस प्रक्रणों सुधी लेखक पुतना वतन प्रजा उत्सवों परिस्थितियों संगर्सों बगेरे नी सर्वानों भवे रशिक काम वातों नी रजुआत करे छे पन जहरे स्मृती कथाना छिल्ल बे प्रक्रणों फरिती व्यक्ति लक्षी आत्मकेंद्री अने स्वानु भव रशिक बने चे जहां बाडपन वीट्तियों चे ने प्रात्मीक सिक्षन पुरू थायों चे ए वतन ने छोडवाने बे कारणों उत्भवे चे नानी उमर लेखा के पितानी छत्रचाया गुमा आवी चे ते वकते अधार वसनी उमर ना मोटा भाई पर पितानू कारभारी पद साथे बा औने बे नाना भाई बेन नी जवाबदारी आवी पड़ी चे गाम्मा आगड अभ्यास नी सगवड पर न होई अंग्रेजी साड़ामा दाखल थवा सहरमा जवूज पड़े ए ब जे भूमी मा जीवनना आरबनो यादगार किमती समय गाड़ो गाड़ो चे एवन एवगडो एवतननी भूमी ने छोड़ी ने जवानी वसमी वेदोना लेखकना बाढ मानस उपर उपस्ती देखाई चे नानी उमरे बतन छोड़ी गोड थी कालोल जता बाढ जयंत आसपास अतना वातावरणने आखोथी पी रया चे गाड़ा नीचे पिलाती रेतीनू रुदन पाणी नो छल बलाट स्वजन जेवी अनूरियो सत्रुहर्णी माथानू थानक दुरुसको कोतर मोरड यो दूंगर बधू छोड़ता लेखकने जाने जीवती चामडी उतला आती होई अधर्ती साथे अटलो घाड संबंध हसे एनो तो ख्याल विखूटा पड़वानिया वेडाये जाव्यो अत्यार सुधी वतननो एक कार्मो जी घाचे ए वियोग लेखकनो बाढ़ रदेई एवकते अनुभवे चे एनी अकत्य वेद ना लेखके लेखक प्रत्य अनुकंप जगवी जाएचे विदाईनी आक्षणे बाढ़ जयनते थाईचे के पोताना प्रिये पनांचे साथे ना नान पड़नी आद सुधी ना बंधाएला संबंध हवे हम्मेस माटे तूटी रायाचे विदाई पची लेखक कालोल मा माध्यमेक शाड़ा मा दाखल थाईचे बा अन्तु वतननों जंग छूटतो जाएचे अने रई जाएचे मात्र रंग मनमाने अंतरमा जाणे बतन छूटता लेखकने जीवनननु एक अनेरू आनेंद पर्व पूरू थायू होई एवो अनु भाव थाईचे बार्मू प्रक्रण जै वनानचलनु छेल्लू प्रक्रण चे मा कोई व्यर्थ विस्तार सांध्वानों लेखकनों कोई हेतु नती एम तो वतनना वनानचल थी सरूधतिया स्मूर्ती कथा वतन छूटता अग्यारमा प्रक्रणे पूरित थवी जुई है पन बार्मू प्रक्रण उमेरी ने लेखक तेनु समापन कर चे पनांचल रचनानों जन्म लेखक अने आत्मकथाना नामांकन साथे आ छेल्ला प्रक्रणने सीधो संबंध चे बतन छोड़ियाना पूरा साड़ा त्रोण दाइका इटले के पात्तरीस वर्ष बचिये फरी लेखक वतनमा जवानों मोको मड़े चे लेखक ने त्या जई ने थोड़ा दिवस रही सैशवना स्मृती चित्रो वागोडवानी यमनी अभीला साथे ये त्या लेखक वतनमा तो पहुँचे चे पण त्यारे कोई अजानी जग्या आए जा कोई लेखक ने ओड़क तूज न थी एवा बनान चलनू एवा सर्जननू ए निम्मित बने चे एश्टी बसमा वतन पहुँचेला कभी विचारे चे जहां कोई वेडाए आग गाडीनी वात कोई मानवा तैयार ना तो त्या दम दोकार बसो दोडे चे अंग पर लंगोटी भेर फरता आदिवास्यो थेपाडो गुगरी वाडा लाल पीडा खमीस अने माथे फडिया पेरेला जणाई चे करण नदी परना बन्दे तैमनी आर्थिक स्तीती सुधारी दीदी चे मात्र आदिवासी नहीं गामना बद्धालो को सुधरी गाया चे बदाना मौपर सुधरेला जीवन नो रंग चमके चे बदला एला माहोल वच्चे लेखक पोतानू गोठ गाम अने घर सोधवा जाई चे त्यारेज खबर पड़े चे के गोठ तो उजड थाई गयो चे गर तो रहू नती पण आगलनो वड पण उकड़ी गयो चे पासेनू गोगंबा गाम पण हवे सेहर बनवा मांडियो चे एमनी पड़ी गएला घर नी इटो पण लोको ये उपाड़ी गया चे अने आसपास नी भूमी पण बदलाई गई जणाई चे बंधने कारणे बारे मास भरपूर रहती करण नदी पातड़ी सेहर जेवी थाई गई चे खड़को हाड़ पिंजर जेवा लागे चे वैजनात महादेव पण हवे सुदरी गया चे गाम मटीने कस्बो थायल गोगंबा मा बजार होटलो थाय गया चे जे वतनने अंतरमा संगरीने आवेला ते वतननों तो हवे जाने क्या रहयू चे नथी कोई ओड़कीतू नथी अजानेयों गणीने कोई कुत्रू भसवाय तेयार नथी रहया से जाड़वा ने लेखक पूछे जे तम बने ओड़को चो तो जाड़वा के माथू अलावी नके जे ना न आ जवाब आपे जे मानस नी प्राथमीक लेखक नी जे इच्छा पूरी न थता ये जेना माटे ये आवया हता ये इच्छा पूरी न थता आ भूमी उपर पोते कोई जीव तो मानस जन थी एक प्रेतनी जेम बास ना देहे विचरे जे अंते लेखक कहे जे एक आखु जगत मारा चितमा बरावर वसी गयो जे वरत्मानना संदर्मा हूं आ भूमी पर न थी थाई छे के सवारे जहीं थी निकड़ी जाओ वधारे रेवाती रखेने चितमा अंकायलू पेलू चित्र चहराए जाए सवारे मोटर माँ विदाई धाऊं छू उचा नीचा रस्ता उपर आजका खाती मोटर एक धारो अवाज गरती चालती थाई जे बत्ता जता अंतर साथे हूं चितमा उगेला मारा बनान चलमा बदूने बदू उंडे प्रवेस्तो जाऊं छू अने नानी नानी केडियों जेवी काव्य बंगतियों मनमा उगडी रही जे अहीं हूं जन्म्यों ते वननी वचमा ते वन नती नती ए माटीनू घर निज लहा ते जन नती अजाणिया ताकी रहे वदनमा मुझने सव सदनमा वडू पाचो मारेज वनघर हूं माराज मनमा असाड़ा त्रोण धायका पचिनी मुलाकातनो आरदै विदारक प्रसंग समगर वनान चलनी सुनूतियों ने सब्द देहे आपवानू निम्मित बने जे अवास्तविक भूमी पर थी नास्वन्त धहेलो बहगोलिक वनान चल हजु एमनी मनो भूमी पर अकबंध जे जीवन्त जे अस मृति कथा रूची मा हप्तावार प्रगड थाया ती काड ने सहे वही जता वर्तमान साते चित पर निये द्रूड धैली स्पृतियों नाम सेस थायते पहला लेखके तने साहित्यमा कलमना महध्यम थी आलेखी ने अमर करवाई चीछे असब्द देहें पामिला अवनान चल ए फक्त जहेंत पाठक नीज अनोकी कृती न थी परन्तु गुजराती साहित्यनी पड उत्तम सैशव स्मूति कथा बने चे अपने वनान चल ना प्रक्रणों जोया विजरो ए प्रक्रणों वशी अपने वनान चल ना जे थोड़ाक एम कहिए के आत्मकता लक्षी मुद्दावों पर विचार खरी तो एमा अपने जोये बनान चल गुजराती साहित्यना आत्मकता प्रकारमा एक महत्वनों सीमाची ना रूप छे वतन चोड़याना साड़ा त्रोण दाइका बाद वतनमा घयेला लेखक ने सैशव काडमा जे गाम जोयू छे जंगल नदी एना काडमिंद खड़को भई प्रेरक वन राजी नानकडो गोठ गाम अने एना छापरा एमानू कोई अभे देखातू नती लोकोनी आखमा अजानेव भाव छे अने लेखकनू मन विसाद थी भराई जाई शे ए विसाद माथी सोकहस लोकात्व मागत नी जेम बनान चलनू सर्जन थाई छे सोक माथी आजे सर्जन थाई उचे अनी बाद चे बनान चल आत्मकथा होवा छता एक वाद तो स्पष्ट जणासे केमा जयन पाठकना सैशवना स्मरणों नी अभिव्यक्ती चे छता एमना पूरा जीवन नी क्रमबद घटनाओनू नीरूपन नथी परन्तु लेखकना सीशुवाईना स्मृती चित्रोनू आ लेखन छे आ स्मृती कथामा लेखके तेमनो परिवार ने केंद्रमा न थी राक्यो परन्तु केंद्रमा छे वनान चलनू गोट गाम एनी नदी, जंगल, कोतर, आदिवासी लोक बालकना ए सम्वेदन सील औने ग्रहन सील मन थी एमने जेज होयू छे अनुभव्यू छे, प्रक्रुतीना अवरण वाळू ए जीवन एमने आ कुत्रिम अने अनायसेज ए सैली मा प्रगट कर्यू छे बालकने अहम भाव नती होतो, तेमा जा सैली मा पन अहम भाव नती अने तेमने पोतानी आजुबाजुनी जीवन नी जे सजीव निर्जीव स्रुष्टी साथेनु सहज तादम्य आलेख्यू छे अस अगडू रसाद्र सैली मा अही निरुपायू छे पहला अने अंतीम प्रकरणोंनी वच्चेना पानाओमा बाली अवस्ता अने प्रउढवस्ता वच्चेनो सर्जक जयंत पाठक ना नान पड़्णा संस्मरणों आलेखायेला छे आस मरणोंनी साथे सर्जक ना बाढ मानस पर अंकित थती वनान चलनी छब्योंनों चितार पन जुआ मड़े जे सर्जक व्यक्तित्वने घर्णारा परिबडो पन आस मुरुती सम्वेद्यना पर्णन माथी स्फोट थाई जे वच्चेना दस प्रक्रणों मा लेखकना प्राथ्मिक साडाना अनुभव सैशवकालनी रमत गमत तैवार ब्रत उत्सवो बाल्यकालना खावापीवाना अनुभव उप्रांत आदिवासी प्रजानी बास्तव जिन्दगीनु चित्रन एमना आ रीत रिवाजो, सोशन, धर्मस्रध्धा वगेरेना ताद्रुष वर्णनों क्रूतीने असरकारक अने रस दाई बनावमा फालो जे वड़ी किटलाक रेखाचीत्रों पन रदैस परसी बने आजे बवानी संकर्त आक्तर, दमला मास्तर, जंगली फोसदार, साचना बे सहीदो, नान्यों अने रामलो, दादा, पिता, मोती कासी, दूडी मासी, मोटा भाई, चोकली बंगडी वगेरे पातरों मां व्यक्तित्वने जयन्स पाठक न सर्जक व्यक्तित्वने घडवा मां अने रूप रदान कर्यों छे सैशवना एसंस मरणों मां मानेला जम्रुक, बोर, कैरी, केडा, दाडम, वगेरे तथा दूद, दै, छास, सेडी नो रस, वगेरेनो स्वाद, अने रस, हजू सर्जक अनुभावता होई एरित वढ़नन कर्यों छे नाठा दोसानो आबो, दादानी जाम पड़ी, दाडमडी, खाइबोर नी बोडी, ली बोडी, आमली, अनुरी ना प्रुक्षो, आ बाड़कोना भेरू बनी गया छे एटले तो कवी जयन्त पाठक कहे छे, व्रुक्षो मारा भेरू, व्रुक्ष अने हूं, आ कवी तामा लख्यू छे है उमने, ये सेडी नो साठो, सेडी नो रस, अने इना ताजा गौल नी साथे दादाजी नो सत्वारो, वड़ी उनाडा मां आबो वेडतो हो, इत्यारे पर दादा साते खेतर मां जवानी मजाज कही अनोखी हती, इतले सुधी के दूड मां पड़ेला पगलानी ओडख पण दादाजी कराओता, अवी सरस मजानी मोजेली जिन्दगी, सेहर मां क्या मढ़वानी, आ प्रकुरुती राग, व्रुक्ष प्रिती, सैशव मां संस्का रूपे घडतर पाम्या छे, पंच महालना वनवगडाना प्रदेशोंने खोडे, मोटा थैला लेखा के प्रकुरुती साथे विविद रूपोंनो सच्चं करेओ छे, वन, वगडो, वतननी प्रकुरुती अने सम्वेदन सीलतानू अनोखु आकर्षण अहीं व्यक्त व्रुक्ष, वनराजी, हाथियो धरो, कणजिया, आमबो, लिम्बडो, पीपडो, सीम्बडो, वगेरे व्रुक्षों साथे नी चेतना अने आ बधा साथे नो वतन जुराबों। आ बधूज सर्जक्ना चितमा रम्मान छे, नान पडमा दरेक वाड़कोने वार्तामाज इ खूबच प्रिया हती, सम कर तो भमर्डो फरे, उंगले, कातरे चड़े, त्यारे मनानन थी भराए जाए, पन जो भमर्डो चीरा ही जाए, त्यारे कि गद्दा पड़वा थी बेदोड थे जाए, त्यारे तो लेखक ने पुतानू सरीर चीरा तूए नी वी वेतना थाए आदीलो गादीलो रमवानी मजा, तो ढिंगला ढिंगली नी रमतों, एना लगन पड़े वी ज प्रिय रमत, घरमा रमवानी रमतमा लेखक ने प्रिय रमत ते दुकान दुकानने, दादानो ओटले दुकान मंडाए, रेतीनी खांड, माटीना ध्रेफा, नो गोड, मक फड ना दाना दुकान निये सामगरी, दादा एक कोडिया मां त्रोन काणा पाडी इन त्राजू बना विया पे तू, पजी पत्थर ना काटला, नडिया ना टुकडा गोड गसी गसी न पैसा तरीके वापरवाना। ने करी ने अंग्रेजी स्कूल मां भणवा माटे, मोटी बेंदने त्यां कालोल सुधी जवा सुधी ना जे वर्णानू छे, एक दम चित्रात्मक सैली मां वर्णा व्या छे, तेमा वर्णन वर्णन ओग्णी सो वीस थी, ओग्णी सो त्रीस ना समय गाडानू वनान चल ने यमने निरूप्प्यू छे, पंच महालना देवगड बार्याना देसी राज्यनी हुकूमत हेतलना विस्तारने लेखा के आस म्नूती कथामा मड़े ओछे, राजगड महाल पावा गड़ती सात आठ गाउं दूर आवेलू छे, आ महाल कुल त्यासी गाम एमा मोटा भागना वस्ती, कोडी, धराडा, बारईया अने आधिवास्यों नी हती, मुख्य जाती, राठवा अने नायक नी, आ संधर बे बनांचल ए मात्र स्मृती कथा नह रहता ततकालीन समाजीवन ना, ततकालीन समग्र परिवेस ने प्रगट करती कथा जे, ए समाईना लोकों, तेमनी र समग्र चितार अहीं मड़े छे, आस मृती कथाना नायक बालक जैन्त भाई न थी, पन बच्चू भाई नी आखे जुआएलो, पूर्व पंच महल जिल्ला नो ए परिवेस छे, जैन्त पाठक नू नान पड़नू नाम बच्चू भाई हातू, अहीं पनांचल ना समाज दर बनिव रही छे, सरकारी अमलदारों, रजबाडाओनू राजकरण, फोजदार, तथा पोलिस तंत्र ना अमानू सीवेवार, भोडा, निर्दोस, अने अभण आधिवाशियों ना जीवन साथे जी रमात गंदा राजकारण, यथा चता रदै ध्रावक निरूपण, अहीं करवामा अभ्यू जे, समाज दर्शन साथे ए लोकोनी मान्यता, श्रद्धा, अंश्रद्धा पड़ न एनू आले खान, आपो अप थायू जेजे, क्याक पड़ भार लिधावीना इस सहज चित्रन कलाकरूती ने जरा पड़ नुक्षान करतू नथी, जेमके भवानी संकर दाक्तर ना व्यक्षी चित्रनी वात करिये, तो स्वाभाविक भूला निर्दोस आदिवास्योना दवा साथे कागण ना पड़ीका खावानी निर्दोस अग्नानता रमुजु भी करेशे, अमा कउं तो दाक्तरे दवा आपी, तो आपने पन जहरे जाईए, तो आपने ड कागण पन जावी गया, अने एना कारणे पछी डॉक्टर पूछे जे के दवा थी कई फेर पड़े, तो डॉक्टर ने किया छे, दवा तो सारी आती, फेर पड़े पड़ो पन दाक्तर सा ये बाद, जे कागण या चावा छे न ए भावतू ना थी, अने पछी जे भवानी संकर दाक्तर गुस्से थाई जे, त्यारे अभूद अधिवासियों ने अगनान खबर पड़े जे के आ कागण दवा परवा माटे जे, नहीं के खावा माटे, इटले आ रीतिस मृति कथाना एकज भाग रूपे आ समाज ना मानस नू चीतार आपड़ने सा पड़े जे, आ आधिवासि कॉम्ब माँ भूत प्रेत, दाकाण, जन्तर मंतर वगेरे अंध स्रद्धाना प्रसंगोना वर्णन थी सामाजिक चित्रन कर्यों छे, एहीं लोकवा, देव देवियों प्रत्ये, पन स्रद्धा करता भईनी लागणी वतु छे, जेम के, बढ़िया देयो, तेम अलाना रूपे प्रक्टे, एटले बढ़िया देवनी बाधाले वायाज, वैजनात महादेव माँ बढ़िया देवना थाना के, बाधा उतारवा पन आप रजा पगे चालीने जती, दोम धकता ताप मा, धूड अने पर्चे वे रेब जे भजन किर्थन करती जाए, आज र आप रजानी जीवन देवी एटले नवरात्री, नवरात्रीना नवे दिवस पूरी श्रद्धाती उजवाता, मातानो रथ आ दिवसों मा निकडे एटले दादाजी बाढ़कोंने संध्या काडे बाहर निकडवानी ना कई दे, आम तो आ रुतुमा मलेरिया नो आबर होई इटले ताडिया टाउने, कारणे एने माता जीनो कोप्स मानी लेता, लोको दवाना करे, पन बाधा आ खडी गराके अहीं सर्जकना बाढ़ माना सुपर, गोगंबाना संकर, ओडने माता आवे ते वित्तिवर असर, अंकाई गयेली आपनने जणाए छे बीजा आप रजा माते डूंगर ए मोटो देयो, डूंगर नवाडियो, विदी ते वो वधू सारू थाई एमाते करता, एजरी ते हणगा नो भईपन खूब लागे, हणगा एटले अमने जापने वात करीने, के बावा उपास एवी मैली विद्या होई, के जड़ी बुट जड़ी बुट्टी खोवाई गया ने, पछी एबाने एमाज एट स्वरूप मां रही गयो, अन्स्रद्दाने भईने कारणे आ लोको समुदाईने धोडे धाडे, भूत, प्रेत, दाकन, क्यारेक तो विचितर हिंसक प्राणियों पन, गम्मा, सीम्मा, गम्मे त्या, गम् में त्यारे मडे, खास बीलाडी मां बकरी, कद रूपी स्त्री मां आने वृद्ध डोसी मां दाकन वदू देखाई, तेथी कामे जता होई, गाडू लईने जता होई, तो वरू के सियाडवां मां एमने वन त्रूज देखाई, आ मही रेनारी लोक समुदाईने मानस प्रस असाथे बील, राठवा, नायको, दरीदरता, दीनता ने अगनान, लेखकना बाल मानस ने, कमपाउता तो तेनी व्यथा कथा अनुभव, भावकने दुखी पन करे छे, पोताना गोठ गामना घर ना, वाडा माथी गणीवार, बच्चूडो आ अधिवास्योंने माथे, प साथमा ठोबला, अने साथमा छोकरा अने कूतरा लेने जता जोतों, गणीवार एलोको बा, एउँ एमनी बाने केता, गणीवार के बा, छोराने बै दनना भुख्या चे, कईने वधारे छास मांगता, त्यारे बच्चूडो बानीचा में भाव थी जोतों, क्या आपी चोकली वंगडीनों पात्रपण, आप रजानी गरीबाईनों तादुरुष्य चित्र प्रगट करजे आम समगर रिते जोता, बनान चल माजे समाजनों प्रतिविंब थयू छे, एकदम वस्त विकलागे जे नर्म मर्मक टाक्स तथा रमूजी हडवी सैली आ सर्जक नी विसेस ताजे तुकी सरड रदै वेदक वाके रतनाओ ए आ सर्जक नी गत्य सैली नी विसेस्ट ताजे जेम के धूडी मासीनू साचना बे सहीदोनू चोकली बंगडी वगेरेना व्यक्ती चित्रो रेखा चित्रो वनान चल माँ दोराएला केटलाक रेखा चित्रो साचेज रदै स्परसी अने मनोहर अने आनद अने घणी वार एम के वाई के रदै द्रावक पन छे जे वनान चलना कला घाटने पोस्तनारा बनी रहे जे क्यारेक स्मृति कथाना रस्म विग्नव भूथातू नथी अने अहीं क्या एक कसू पन आगनतू के कृतक जणातू जणातू जणाती बदू जाने अम एक्दम पिल्व आपने अपनी सामे एक कल्तना से चीतर प्रगट था तू एवर से बस एक कल्तना अपना मनमा जाग्याच करे अपनू मन एचीतरो बनावेज राखे ए रिते आखु लई बद रिते लखाये लुआ वनान चलन छे अलंकार वहिविद्यनी विशेस्ता समग्रस मरण क अपने बदारेने बदारे अलादक बनावेजे उपमा, रूपक, सजीवारो पन, द्रश्टांत वगिरे अलंकारो आ सर्जक सहज स्वाभावी गृतेयों जेचे क्याई पन उपर थी लदायेला के भावकों माटे भार रूप के समझवामा कठीन लागता ना थी वननों बनेलों, वन्ती सभर एवों, भूमी प्रदेश, माटे संस्कृत माँ वन प्रदेश के वनराजी सब्दनों प्रयोक प्रचलेचे संस्कृतीने आधारे गुजराती माँ पड़ ए सब्दोस विकाराया चे हिंदी माँ कोई प्रदेश, विशेश के जन जीवन ने निरूपता साहित्य माटे आंचलिक सब्द प्रयोजायो चे लेखके सैशवनी आस्मृती कथाने वना अंचल नाम आपियो चे तो वन बत्ता अंचल, वना अंचल अंचल एटले छेडो, किनारो, खोडो पड़ अहीं वननों खोडो ए लेखकने वधू अभिप्रेत लागे चे वतन प्रत्यना कृतगन भाव, व्यक्त करवाने वनांचल नाम अपने यथा योग्य पाड़ियो हैं लागे चे लेखकना जीवन अने स्वासमा वणाईने वगड़ाना स्वास रूपे अप्रक्टे चे जे वनांचल ना सौंधर्यानू पान कर्यू छे, तेना थी तेमना देहिनू पन नहीं, पन मन अने साही तेनू हाड़ पन बंधायू छे प्रक्रूती प्रेमेज एमने कवी बनाव्या छे, फरी वतनमा जाई छे, तेमना अंतरने एक धम दुखी करी देचे, विसाद ग्रस्त करी देचे अने विसाद पन एक उत्तम रचना वनांग चलना सर्जन मा कारण भूत बने छे, या अपने यहीं आप जोयू, अस्तु